राधे राधे दोस्तों, मेरे युटुब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो में दुर्भाग्य से पीछा कैसे छुड़ाएं। यूं तो टोनेटोटके शब्द नकारात्मक भाव मन में लाते हैं, लेकिन वास्तव में सदियों से चली आ रही भारतीय परंपरा में कुछ ऐसे भी टोटके हैं जो आसान प्रयास से अचूक असरकारी सिद्ध होते हैं। जिन टोटकों के प्रयोग से किसी को हानि ना पहुंचे, ऐसे टोटके इस्तेमाल करने में कोई हर्ज भी नहीं है। धन हर मन का अरमान होता है। यदि कठोर मेहनत के बाद भी व्यापार ना बढ़े और धन आकर बार बार खर्च हो जाता है तो यह टोटका काम में जरूर लाएं। किसी गुरु पुष्प योग और शुभ चंद्रमा के दिन सुबह सुबह हरे रंग के कपड़े में छोटी थैली तैयार करें। श्री गणेश के चित्र अथवा मूर्ति के आगे संकट नाशन गणेश स्तोत्र के ग्यारह पाठ करें। तत्पश्चात इस थैली में सात मूंग, दस ग्राम साबुत धनिया, एक पंचमुखी रुद्राक्ष, एक चांदी का रुपया या दो सुपारी, दो हल्दी के गांठ रखकर दाहिनी सूंड के गणेश जी को शुद्ध घी के मोदक का भोग लगाएं। फिर यह थैली तिजोरी या कैश बॉक्स में रख दें। आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा। एक साल बाद नई थैली बनाकर और इसे बदलते रहें। अगर आप अपार धन समृद्धि चाहते हैं तो आपको पके हुए मिट्टी के घड़े को लाल रंग से रंग कर उसके मुख पर नाड़ा यानी मौली बांधकर तथा उसके जटायुक्त नारियल रखकर बहते हुए जल में प्रवाहित कर देना चाहिए। रुके हुए आर्थिक कार्यों की सिद्धि के लिए यह टोटका बहुत ही लाभदायक माना गया है। किसी भी गणेश चतुर्थी को गणेश जी का ऐसा चित्र घर या दुकान पर लगाएं जिनमें उनकी सूंड दाईं ओर मुड़ी हो। उनकी आराधना करें। उनके आगे लौंग तथा सुपारी रखें। जब भी कहीं काम पर जाना हो तो इस लौंग तथा सुपारी को साथ लेकर जाएं तो काम सिद्ध होगा। प्रतिदिन एक लौंग और एक सुपारी अलग से भी साथ में रखें। काम पर जाने से पहले लौंग चूसें तथा सुपारी को वापस लाकर गणेश जी के आगे रख दें तथा जाते हुए यह कहें, जय गणेश काटो कलेश। किसी भी आर्थिक कार्य में बार बार असफलता मिल रही हो तो ये टोटके को आप जरूर आजमाएं। सरसों के तेल में सिके गेहूं के आटे व पुराने गुड़ से तैयार सात पुए बनाएं। सात मदार के फूल, सिंदूर, आटे में तैयार सरसों के तेल का दीपक पत्तल या अरंडी के पत्ते पर रखकर शनिवार की रात में किसी चौराहे पर रखकर कहें, हे मेरे दुर्भाग्य, तुझे यहीं छोड़े जा रहा हूँ, कृपा करके मेरा पीछा ना करना और सामान रखकर पीछे मुड़कर ना देखें और आप अपने घर पर आ जाइए।
ऐसा करने से दुर्भाग्य आपका जरूर पीछा छोड़ देगा। तो ये आजमाए हुए टोटके हैं, आप इन्हें एक बार जरूर आजमाइए। agar video pasand आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए ताकि आने वाली वीडियोस आपको आसानी से मिल सके।